StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
आसमान को छूने का सपना तो हजारों भारतीय देखते हैं। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने कहा था कि सपने वो होते हैं जो आप रात को सोते हुए नहीं देखते बल्कि दिन में जागते हुए देखते हैं। और एक ऐसे ही सपने को भारत ने साकार किया है, navic, navigation with Indian constellation, जो कि Indian space research organisation ISRO का एक ड्रीम प्रोजेक्ट है। आज एक बहुत बड़ी खबर है उससे जुड़ी हुई कि navic ने एक्यूरेसी के मामले में, एक्यूरेसी के टर्म्स में जीपीएस को भी पीछे छोड़ दिया है। जीपीएस यूएस का ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम जो, जो कि यूएस को मदद करता है दुनिया भर के अंदर नेविगेशन, इसके साथ साथ सैटेलाइट टेक्नोलॉजी में आगे बढ़ने के लिए। भारत ने ऐसा ही सेवन सैटेलाइट का एक कॉन्स्टेलेशन बनाया है जिसका नाम है navic. इसको आप एक और नाम से जानते हैं IRNSS, Indian regional navigation satellite system. आइए देखते हैं और समझते हैं खबर क्या है। navic जो कि इंडिया का ऑल्टरनेटिव है जीपीएस का, इसने पहले से ज्यादा अपने आप को इंप्रूव किया है। इनफैक्ट जीपीएस से बेटर बन के दिखाया है। अभी हम जीपीएस यूज करते हैं और जीपीएस एम्बेडेड ऐप्स यूज करते हैं नेविगेशन के लिए, जैसे कि गूगल मैप्स आप सबने ही कभी ना कभी यूज किया होगा। गूगल मैप्स में जो आपको फीचर्स देखने मिलते हैं जैसे कि live traffic monitoring, voice assist, voice support, आपको बोल के बताया जाता है कि राइट जाना है, लेफ्ट जाना है। ये सारे फैसिलिटीज और फीचर्स navic में भी आपको देखने मिलते हैं और बेहतर प्रिसिशन के द्वारा। ये हमारे लिए इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि भारत सरकार ने अब बोल दिया है, इंडियन गवर्नमेंट कह चुकी है कि सारे इंडियन फोन्स में as soon as possible Navic का यूज होना चाहिए एज दी नेविगेशन प्लेटफॉर्म, जो कि इतना आसान है नहीं क्योंकि इसके लिए आपको बेहतर हार्डवेयर वाले फोन्स चाहिए और जो कि ज़्यादा एक्सपेंसिव भी होंगे। पुराने फोन्स के अंदर navic अच्छे से यूज हम नहीं कर पाएंगे। क्या है मुद्दा, इसको हम समझते हैं। अभी फिलहाल क्या है navic, navic की फुल फॉर्म मैंने आपको बताई, प्लीज उसको याद रखना, navigation with Indian constellation. Seven satellites का आपको एक नेविगेशन नेटवर्क देखने मिलेगा। ये सेवन सैटेलाइट्स इंडिया के आसपास, इंडिया के अराउंड आपको देखने मिलते हैं। इंडिया के आसपास 1500 किलोमीटर तक इनकी रेंज होती है। सेवन टोटल सैटेलाइट्स हैं, जिनमें तीन सैटेलाइट्स जो आप ब्लैक कलर में देख पा रहे हैं, ये आपके जियो स्टेशनरी अर्थ ऑर्बिट में है, ये अपने ऑर्बिट में ही प्लेस्ड रहते हैं। और इसके साथ साथ जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट में आपको चार सैटेलाइट्स देखने मिलती है navic की। अब navic के एप्लीकेशन पे चर्चा करते हैं कि ये इसकी एप्लीकेशन क्या है और ये बना क्यों था। एक्चुअली 1999 में कारगिल वॉर के दौरान जब कारगिल की पहाड़ियों पर पाकिस्तानी इन्वेडर्स आ गए थे, तब जाकर इंडियन गवर्नमेंट ने रिक्वेस्ट करी थी यूएस से कि हमें जीपीएस सपोर्ट चाहिए जिससे हमारे जवानों की जान बच सके, हमारे सोल्जर्स की जान बच सके।
अब यूएस ने मना कर दिया, डिनाई कर दिया और पाकिस्तान के फेवर में जाके हेल्प करी। तब से ही हमने सोच लिया था कि हमें भी एक इंडिजिनस नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम चाहिए भारत में बना हुआ, और इसी सपने को पूरा करते हुए हमने navic को डेवलप किया है। navic के दो एप्लीकेशन हैं, एक तो हो गया मिलिट्री एप्लीकेशन और एक हो गया जनरल एप्लीकेशन जो आप और मेरे जैसे लोग यूज करते हैं डेली बेसिस पर नेविगेशन के लिए। तो ये इसके प्रैक्टिकल एप्लीकेशन है। वैसे तो 2011 में ये प्रोजेक्ट शुरू होना था, पर डिले होकर 2018 से ये प्रोजेक्ट की शुरुआत हुई थी। आज आपको देखने मिलेगा इंडिया के लार्ज एरियाज में ये स्प्रेड हो चुका है और बहुत ज्यादा प्रिसाइज बन पाया है। अब एक रीजन जानते हैं कि क्यों प्रिसाइज बन पाया है जीपीएस से ज्यादा। एक्चुअली क्या है, navic दो फ्रीक्वेंसीज का यूज करता है रादर देन वन फ्रीक्वेंसी, जो कि आपका एल बैंड आपको देखने मिलेगा, L five band and S band. ये दो फ्रीक्वेंसीज navic के द्वारा यूज की जाती है, जिस वजह से इसकी एक्यूरेसी बहुत इंप्रूव हुई है। पांच मीटर तक, फाइव मीटर तक की आज इसकी एक्यूरेसी डेवलप हो पाई है। वही अगर आप गूगल मैप्स और G, GPS का देखोगे तो इट इज अराउंड ट्वेंटी मीटर्स। तो अगर कहीं पे आपको मिसाइल भी लॉन्च करनी है और अगर आप navic को यूज कर रहे हैं तो आप पिन पॉइंट कर सकते हैं, जाकर सीधा उस पर्सन पर मिसाइल लॉन्च कर सकते हैं एंड अटैक कर सकते हैं, जिससे कोई पर्सन, कोई एरिया या कोई भी ऐसी चीज है जिसपे आप अटैक करना चाहते हैं, बहुत ज्यादा एक्यूरेसी के साथ आप अटैक कर सकते हैं। मूविंग है, तो इस बेटर एक्यूरेसी के साथ आप किसी भी अपने एनिमी टारगेट को बहुत क्लोज पोजीशन से जाके अटैक कर सकते हो। फाइव मीटर की एक्यूरेसी है, पिन पॉइंट अटैक हो सकते हैं, जिससे प्रूवन चांस है कि आपके जो भी एनिमी टारगेट्स हैं वो डिस्ट्रॉय हो जाएंगे। तो ये प्रिसीजन का डिफेंस एरिया में बहुत फायदा है, नेविगेशन एरिया में भी बहुत बहुत ज्यादा फायदा आपको देखने मिलेगा। और इसी चीज को प्रूव करते हुए मैं एक और चीज समझाना चाहता हूं कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक्चुअली कोई डेडलाइन नहीं सेट करी हुई, but as soon as possible, जितना जल्दी हो सके आपको देखने मिलेगा फाइव जी मोबाइल फोन्स में और जितने भी नए नए स्मार्टफोन्स आ रहे हैं उन सब में हम ये टेक्नोलॉजी एम्बेड कर देंगे navic की। ना ऐप डालोगे navic का और बहुत आसानी से नेविगेशन कर पाओगे। As it is Bhuvan platform available है, जिस पे जाके आप जैसे जीपीएस या गूगल अर्थ यूज करते हो वो भी बहुत आराम से आप यूज कर, कर सकोगे। अब इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर एल वन फ्रीक्वेंसी, ये फ्रीक्वेंसी बैंड है जो यूज की जाएगी इंस्टेड ऑफ एल फाइव, तो चीपर भी रहेगा, क्योंकि पहले से जो हमारे पास मोबाइल डिवाइसेस हैं वो एल वन फ्रीक्वेंसी बैंड पर काम करते हैं। एल फाइव इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बट प्रॉब्लम सबसे बड़ी यही तो है कि L one frequency is already in use and chipsets which are already created are on this technology. दूसरी चीज, इस टेक्नोलॉजी के अंदर जो कि ISRO के द्वारा कहा गया है, एम्बेड कर पाना navic को एल वन के अंदर पॉसिबल नहीं है। हमें बेटर स्मार्टफोन्स चाहिए जिनमें अलग चिपसेट हो, जिसमें एल फाइव फ्रीक्वेंसी भी इंस्टॉल हो सके, और तब जाकर बेहतर तरीके से navic नए स्मार्टफोन्स और डिवाइसेस में यूज हो पाएगा। तो ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। बाकी एप्लीकेशन समझते हैं navic की कहाँ कहाँ है। एरियल एंड मैरीन नेविगेशन, इसके साथ साथ tracking vehicles and fleet management, तो एयरप्लेन्स और शिप्स को नेविगेशन में हेल्प करेगा। इसके साथ साथ रोड पर चलने वाले यात्रियों को, पैदल चलने वाले यात्रियों को, टेरेस्ट्रियल वॉकर्स एंड हाइकर्स को भी नेविगेशन में हेल्प करेगा। इसमें भी आपको विजुअल एंड वॉइस नेविगेशन देखने मिलेगा, जैसे गूगल मैप में होता है ना, टेक लेफ्ट टेक राइट आपको बोला जाता है, तो यहाँ पर भी वॉइस नेविगेशन फीचर आपको देखने मिलेगा। तो ये सारे बेनिफिट, इंप्रूव्ड मैपिंग पोटेंशियल, ये सब आपको navic के साथ देखने मिल रहा है। But this is not the end. NAVIC तो अभी रीजनल है, अभी इसको ग्लोबल ले जाना है, अभी इसको पूरी दुनिया में स्प्रेड करना है। सात कॉन्स्टलेशन, सात सैटेलाइट्स के कॉन्स्टलेशन के साथ इंडिया और इंडिया के सब कॉन्टिनेंट 1500 मीटर्स के एरिया के आसपास आपको ये देखने मिलता है। But now our aim is bigger than that, हमें इसे पूरी दुनिया तक ले जाना है। अभी तो बस ये रीजनल है, एक इंडियन सब कॉन्टिनेंट के रीजन तक स्प्रेड है। हमें कोशिश करनी है कि इस इंडिजिनस नेविगेशन सिस्टम को, जो कि जो कि जीपीएस टेक्नोलॉजी से भी बेटर है, प्रिसाइज है, मोर एक्यूरेट है, ग्लोबल बनाएं। और ग्लोबल बनाने के लिए हमें बहुत इन्वेस्टमेंट करनी होगी। नियरली थर्टी समथिंग सैटेलाइट्स हमें स्पेस में लॉन्च करनी होंगी, जैसे जीपीएस की थर्टी वन सैटेलाइट्स हैं। अल्टीमेटली इससे आपको navic ग्लोबल होता हुआ देखने मिलेगा। क्या आप चाहेंगे कि navic ग्लोबल हो जाए जैसे जीपीएस है? एंड बाय द वे, आपसे एक मेरा सवाल है कि कौन से कौन से देश ऐसी टेक्नोलॉजी अभी रखते हैं जैसे इंडिया के पास IRNSS NAVIC या यूएसए की जीपीएस जैसी है? इसका मैं आंसर आपको साथ ही साथ बता देता हूं और दिखा भी देता हूं कि बाकी देश की इस टेक्नोलॉजी के किस किस नाम से, इस बाकी देशों की इस टेक्नोलॉजी को किस किस नाम से पुकारा जाता है, बुलाया जाता है। What are they called, let us see. USA का जीपीएस तो आपको मैंने बता ही दिया, यूरोप का गैलीलियो है, रशिया का ग्लोनास, चाइना का बेडो एंड जापान का क्यूजेडएसएस। ये सारे नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम है इंडिया के अलावा बाकी रीजन्स के, बाकी एरियाज के। Now why do we need NAVIC when Google Map is there for free? आपको लगता है गूगल मैप फ्री है, एक्चुअली नहीं है। आपका जो ट्रैवल डेटा है, ट्रांसपोर्टेशन का डेटा है, वो ट्रैवल ऑर्गेनाइजेशंस को, जिन ऑर्गेनाइजेशंस को डेटा चाहिए उनको बेचा जाता है और अल्टीमेटली उससे अर्न करता है, उससे कमाता है गूगल मैप्स। तो आपका डेटा एक्चुअली जो यूज हो रहा है आपकी परमिशन के बिना, इनफैक्ट आपकी इच्छा के बिना, वो सारी चीजें आपको navic में नहीं देखने मिलेगी, because it is a part of state run organisation. ISRO ने बनाया, भारत सरकार के हाथ में है, वहां पर तो आपको ऐसे मिसयूज होते हुए डेटा देखने नहीं मिलेगा। तो मैं बस जो समझाने की कोशिश कर रहा हूं यही है कि गूगल मैप्स जो कि जीपीएस टेक्नोलॉजी पे आधारित है, शायद बहुत जल्दी वो navic पे भी आपको देखने मिलेगा, navic प्लेटफॉर्म पे भी रन होने वाला है। तो आपको जो ये सारी डिस्कशन और डिबेट का की पॉइंट यही था कि NavIC is a major breakthrough, NavIC is going to go global very soon. क्या आप चाहते हैं कि navic पूरी दुनिया में छा जाए, जैसे कि भारत टेक्नोलॉजी के बाकी एरियाज में इंडिजिनस बनता जा रहा है? आपने अभी हाल के द्वारा लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर देखा, प्रचंड हेलीकॉप्टर। आपने अभी हाल हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड के द्वारा तेजस एयरक्राफ्ट, जो कि एक मल्टी रोल फाइटर एयरक्राफ्ट है, बनते हुए देखा। ऐसे ही इंडिया इंडिजिनस टेक्नोलॉजी बनाया है नेविगेशन टेक्नोलॉजी के एरिया में। इसको अब ग्लोबल ले जाना है, दुनिया में ज़्यादा से ज़्यादा देशों को इसमें कनेक्ट करना है एंड इंडिया भी जीपीएस का फिर एक ऑल्टरनेटिव दुनिया को दे पाएगा। Thank you very much इस सेशन में जुड़ने के लिए। आप सबसे एक बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहता हूं। अगर आप यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको ज़रूर यूपीएससी की preparation study IQ IAS platform के साथ जुड़कर करनी चाहिए। उसके लिए आपको हमारे कोर्सेज का पार्ट बनना होगा। स्टूडेंट, study iq का लास्ट बैच 2023 सिविल सर्विस एग्जाम के लिए लाइव होने वाला है। 18 अक्टूबर से क्लासेस स्टार्ट हो रही है शाम 6 बजे। आप सबको हमारे बैच में एनरोल कर लेना चाहिए, जिसमें आपको 900 hours of live classes, hand written notes, crisp notes मिलेंगे रिवाइज करने के लिए, answer writing practice, weekly revision test, prelims test, one on one mentorship and बहुत कुछ। मेंटरशिप तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि आपको सही दिशा दिखानी होगी एग्जाम प्रिपरेशन की तरफ, और कभी भी भटक ना जाओ उस पाथ से। इसके लिए आपके मेंटर्स आपके सारथी बन के आपकी हेल्प करेंगे। तो ज़रूर आप हमारे कोर्स में जुड़िएगा, बैच 7। इसके लिए आपको study I Q dot com पे हमारे कोर्स में एनरोल करना होगा और Vasu live coupon code use करना होगा। मैं आपको एक बार दिखा देता हूं, please use Vasu live coupon code. और आप मेरे साथ मेरे टेलीग्राम चैनल पर भी जुड़ सकते हैं। आपको जुड़ना है Vasu Katara study I Q Telegram channel है, ये आप नाम भी देख सकते हैं। मेरा ईमेल आईडी है Vasu dot Katara at the rate study I Q dot com. आज के लिए इतना ही, शुक्रिया, धन्यवाद और जय हिंद।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।